हाँ तो भाई वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि Kalki के डायरेक्टर ने एक बहुत ही बड़ी एक्सक्लूसिव न्यूज़ हमें दी है उनके रिसेंट इंटरव्यू में कि भाई Kalki Part 2 कब आने वाली है, इसका शूटिंग कब से स्टार्ट होगा और इसके शूटिंग को कितना टाइम लगेगा। उन सभी बातों को लेकर Director Nag Ashwin ने हमें कुछ न्यूज़ दी है, उसके बारे में मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूँ। तो गाइस पूरा ध्यान से सुनिए और अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई जल्दी से जल्दी इस वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि ऐसी इंटरेस्टिंग एंड अमेजिंग वीडियो आप कभी भी मिस ना कर सको। तो यार रिसेंटली Kalki के Director Nag Ashwin ने एक इंटरव्यू दिया था, वहां पे उनको पूछा गया कि भाई Kalki के पार्ट 2 को लेके क्या अपडेट्स हैं, आप हमें Kalki Part 2 को लेके क्या डिटेल्स बता सकते हैं, इसका शूटिंग कब से स्टार्ट होगा, क्या इसका शूटिंग कंप्लीट हो चुका है आधा या फिर अभी तक इसका शूटिंग स्टार्ट नहीं हुआ है। तो भाई डायरेक्टर का कहना यह था कि हमने इसके पहले पार्ट में, मतलब जब इसका पहला पार्ट बन रहा था, इसके सेकेंड पार्ट के लिए ट्वेंटी डेज का शूटिंग ऑलरेडी कंप्लीट कर दिया है और जब इसका शूटिंग स्टार्ट होगा ये बहुत ही जल्दी शूट हो जाएगा और बहुत ही जल्दी आपको ये मूवी थिएटर में देखने को मिल जाएगी। तो गाइस इसका मतलब ये है कि Kalki Part 2 का ट्वेंटी डेज का शूटिंग ऑलरेडी कंप्लीट हो चुका है, मतलब जो मेजर सीन्स है वो कंप्लीट नहीं हुआ है, जो माइनर चीज है उनमें से कम से कम पांच या छह परसेंट का शूटिंग कंप्लीट हो चुका है। बाकी जो इसके बहुत ही बड़े बड़े वीएफएक्स एंड विजुअल्स वाले सीन है वो तो अभी करने बाकी है। और गाइस मैं आपको साफ साफ बता दूं कि Kalki Part 2 के लिए आप इतना ज्यादा इंटरेस्टेड मत हो क्योंकि ये मूवी इतना जल्दी थिएटर में आने वाली नहीं है। और ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूं उसका भी एक रीजन है, और वो रीजन ये है कि Kalki के पार्ट वन को बनने के लिए सिर्फ चार साल का वक्त लग गया था। मतलब इस मूवी का शूटिंग स्टार्ट हुआ था two thousand twenty one में और ये कब रिलीज हो रही है, अब रिलीज हो रही है, मतलब ले लो कम से कम three point five to four years का टाइम तो लग ही गया। और ऊपर से भाई Kalki Part 1 इतनी बड़ी हिट हो गई है और ऊपर से भाई Kalki Part 2 में आपको सातों के सात कॉम्प्लेक्स भी दिखाए जाने वाले हैं और कई सारे बेहतरीन थ्योरीज और महाभारत से जुड़ी हुई सीन्स और स्टोरीज भी हमें दिखाई जाएंगी। और इस मूवी का बजट भी हाई होने वाला है और इस मूवी का क्वालिटी से लेकर सब कुछ हाई लेवल का होने वाला है। तो भाई आप सोच लो अगर Kalki Part 1 को ही बनने में चार साल का वक्त लग गया तो भाई आप मान के लो इस मूवी को शूट करने में और रिलीज करने में कम से कम one point five years to two years का टाइम तो लग ही जाएगा। इससे जल्दी तो आप एक्सपेक्ट मत ही करो इस मूवी के शूटिंग को लेके, इस मूवी के रिलीज को लेके। और मुझे नहीं लग रहा है कि भाई two thousand twenty five में भी इस मूवी का शूटिंग स्टार्ट होगा। अगर स्टार्ट होगा तो कम से कम नवंबर या दिसंबर में ही जाके स्टार्ट होगा, क्योंकि भाई अभी prabhas के पास और भी बहुत बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स हैं, जैसे कि सलार पार्ट टू का शूटिंग कंप्लीट करना है, उसको रिलीज भी करना है, और ऊपर से राजा साहब तो अभी अभी रिलीज होने वाली है अप्रैल में, तो भाई उसका भी शूटिंग कंप्लीट करना है। और ऊपर से भाई संदीप रेड्डी वांगा के साथ जो उनकी मूवी आने वाली थी स्पिरिट, उसका भी शूटिंग इसी साल के एंड से ही स्टार्ट होगा। तो भाई आप सोच लो prabhas कब इन तीनों मूवी का शूटिंग कंप्लीट करेंगे, कब ये रिलीज होगा और कब वो फ्री होके Kalki Part 2 के लिए प्रॉपर टाइम निकालेंगे और प्रॉपर शूट भी कंप्लीट करेंगे विद प्रमोशन। तो गाइस ऑब्वियसली बात है कि भाई Kalki Part 2 इतनी जल्दी तो स्टार्ट नहीं होने वाली है उसका शूटिंग। कम से कम इसका शूटिंग स्टार्ट होने के लिए prabhas को तो एक साल का वक्त चाहिए ही चाहिए। और ऊपर से भाई उनकी नेक्स्ट मूवी का अनाउंसमेंट भी हो चुका है, हनु राघवपुरी के साथ जो मूवी आने वाली है फौजी, उसका भी भाई शूटिंग करना बाकी है। तो आपको लग रहा है कि prabhas इतना जल्दी फ्री हो पाएंगे Kalki Part 2 के लिए? और ऊपर से भाई आपको पता है कि भाई Kalki Part 2 कितनी बड़ी प्रोजेक्ट है, उसके लिए भाई prabhas को पूरा का पूरा टाइम देना पड़ेगा Nag Ashwin को। एक हफ्ता क्या एक दिन भी prabhas Nag Ashwin को छोड़ के नहीं जा सकते जब तक इस मूवी का कंप्लीट शूटिंग खत्म ना हो जाए। तो यार मुझे नहीं लग रहा है कि ये मूवी आपको इतनी जल्दी देखने को मिलने वाली, ये कम से कम आपको 2027 या 28 के स्टार्टिंग तक तो देखने को मिल ही जाएगा, इतना तो मैं कंफर्म होके बोल ही सकता हूँ। और अगर आप ये सोच रहे हो कि भाई prabhas बहुत जल्दी इन चारों मूवी का शूटिंग कंप्लीट कर देंगे, तो गाइस मैं आपको बता दूं कि भाई सलार पार्ट 2 बहुत ही बड़ी मूवी है। ये बस prabhas की मूवी नहीं, ये बहुत सारे कैरेक्टर्स की मूवी है। उन सारे कैरेक्टर्स को अरेंज करने के लिए उन सारे स्टार्स का टाइम चाहिए होगा और ऊपर से भाई मूवी का रूटीन भी चालू होने वाला है और शायद कई सारे रीशूट भी आगे जाके होंगे। और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट भाई संदीप रेड्डी वांगा के साथ उनकी मूवी स्पिरिट, और आपको पता है कि भाई डायरेक्टर कितना ज्यादा स्ट्रिक्ट है, वो बिल्कुल भी लापरवाह नहीं करेंगे अपने मूवी को कंप्लीट करने के लिए अपने मूवी के कंटेंट में। तो गाइस prabhas को कम से कम हर एक मूवी के लिए 3 से 4 महीने का वक्त तो देना ही पड़ेगा, उसके बाद ही वो प्रॉपर शूट कर सकते हैं Kalki Part 2 के लिए। और अगर इतना रीजन काफी नहीं है इस मूवी को डिले करने के लिए, तो भाई सबसे बड़ा प्लस पॉइंट और सबसे बड़ा पॉइंट ये है समझने के लिए कि भाई Kalki Part 2 में ऑफिशियली डायरेक्टर ने ही बताया है कि आपको सातों के सातों कॉम्प्लेक्स देखने को मिलने वाले हैं। तो उन सातों कॉम्प्लेक्स को डिफाइन करने के लिए, उनको एस्टैब्लिश करने के लिए, उनके इमेजिनेशन को रियल लाइफ में इंट्रोड्यूस करने के लिए तो भाई उसको टाइम तो लगेगा ही ना भाई। डायरेक्टर तो इंसान है, वो कोई भगवान तो नहीं है ना, तो ऑब्वियसली इंसान को टाइम लगेगा ही। और ऊपर से भाई इतनी बड़ी मूवी है, लोगों को बहुत ही ज्यादा एक्सपेक्टेशन हो चुका है इसके पहले पार्ट को देख के, तो भाई ऑब्वियसली बात है कि भाई डायरेक्टर थोड़ा तो टाइम लेगा, थोड़ा क्या बहुत ही ज्यादा टाइम लेगा इस मूवी को कंप्लीट करके रिलीज करने के लिए। सो I do not think कि ये मूवी 2027 तक आएगी, आएगी तो आएगी 2027 के एंड में आएगी या फिर 2028 के स्टार्टिंग में आएगी। और इस मूवी का शूटिंग भी स्टार्ट होगा आई थिंक सो 2025 के एंड से ही स्टार्ट होगा। सो गाइस ये था Kalki Part 2 के अपडेट को लेके। अगर आपको ऐसा ही कुछ अपडेट जानना है और भी कई सारे मूवीज के बारे में, तो गाइस आपको पता है कि आपको क्या करके रखना है। और अगर वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा हो या फिर बुरा लगा हो या फिर मूवी अपडेट्स के बारे में आपको कुछ पूछना है तो आप मुझे सीधा का सीधा इंस्टाग्राम पे भी डीएम कर सकते हैं। तो यार मिलते हैं आप लोगों से अपने next interesting and amazing video पे, तब तक बने रहिए हमारे साथ ईवी एक्सप्लेन में।